टॉण है लो गाइस केसे हैं आप लोग स्वागत हैं आप लोगों का फिर से मैं एक नहीं विडियो है आज मैं आप लोगों को बता हूँ हूँ गाइसकी Samsung Galaxy A23 5G upon में आप लोग डाटा लिमिट को केसे सेट कर सकते हो अगर आपके पास एक Samsung Galaxy A23 5G फोन है और इस फोन में जो है आपको mobile data limit को set करना है अगर आपका data ज़यादा यूज़ हो रहे और अगर आप लोग चाहते हो कि आप लोग जो है जो भी set करेके रहेंगे data limit में तो आप जब भी आप लोग जो है देर जीवी से या दो जीवी तक मतलब पोचने वाले आप लोग अपने इस फोन में data limit को set कर सकते होगा इस तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा इस आप लोगों को इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसान आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लिजिए तो चलिए गईज वीडियो को start करते हैं data limit को set करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फोन के settings में जाना है settings में जाने के बाद यहाँ पर आपको एक option मिलेगा इस connections का तो इस connections के option पे click कर दीजिए क्लिक करने के बाद data uses का option मिलेगा data uses पे click करेंगे click करने के बाद mobile data uses का एक option मिलेगा तो इस mobile data uses पे click कर दीजिए click करने के बाद थोड़ा सो loading होगा और यहाँ पर options आएंगे guys तो यहाँ पर देख सकते setting का option नहीं है यहाँ पर आपको पहले तो mobile data को on करना होगा on करने के बाद अभी mobile data uses पे click करेंगे तो यहापर उपर की तरब जो है right side में आपको एक settings का option मिलेगा settings पे click करेंगे click करने के बाद set data limit का option है इसको on करेंगे और data limit पे click करके यहापर जितना GB भी आप लोग जो है set करोगे उतना GB खतम होने के मतलब खतर होले इस पहले सी आपक को कोई वीडियो अगर वीडियो पसाना होते वीडियो को लाइक कर दीजे और चैनल को भी subscribe जरूर से कर लिजे मिलते कर लेक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाई